नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। यह वीडियो जो यूपी पुलिस का जो फॉर्म भरा गया है उसका एग्जामिनेशन होने वाला है, क्योंकि एक बार जो है रद्द हो गया था वो, तो उन कैंडिडेट के लिए है जो सीरियस पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए रिवीजन टाइप का है। तो वीडियो को आप ध्यान से देखेंगे और आपको धीरे धीरे जो है सारे कंटेंट जो है आपको समझ में आ जाएंगे। और ये बुक आपके मार्केट का है, सम सामयिक घटना चक्र है। ये मार्केट में आपको ये बुक मिल भी जाएगा। अगर आप एक बार पढ़े होंगे तो आपको जल्दी जल्दी जो है रिवीजन होगा। तो इस बुक का आपने कवर देख लिया। चलिए चैप्टर पे आते हैं हम लोग। थोड़ा मैं इसको जूम करूँगा। इसको आप एक से दो बार जितना आप सुनेंगे इसको उतना समझ में आएगा। उत्तर प्रदेश के बारे में केवल इस वीडियो में बताया गया है, ठीक है। और यूपी पुलिस के एग्जामिनेशन में यूपी से ही क्वेश्चंस ज़्यादा आएंगे जीएस में। तो उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में, उत्तर प्रदेश भारत का सीमांत राज्य है जिसकी उत्तरी सीमा नेपाल को स्पर्श करती है। उत्तराखंड के गठन के पूर्व इसकी सीमाएं चीन के तिब्बत क्षेत्र से जुड़ी थी। मतलब जब उत्तराखंड उत्तर प्रदेश में था उस समय जब इसका जो सीमा था वो चीन के तिब्बत से क्षेत्र से जो है जुड़ा हुआ था। लेकिन जब उत्तराखंड अलग हो गया तो वो सीमाएं अभी भी जुड़ रही हैं भारत देश से ही, बट वो उत्तराखंड से जुड़ी है ना कि उत्तर प्रदेश से। प्राकृतिक रूप से उत्तर प्रदेश के रूप में हिमालय की शिवालिक श्रेणियां पश्चिम, दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण में यमुना नदी एवं विंध्य श्रेणियां तथा पूर्व में गंडक नदी है। ये इसका भौगोलिक जो परिचय था उत्तर प्रदेश का कि उत्तर में जो है हिमालय की शिवालिक श्रेणियां हैं, पश्चिम, दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण में यमुना नदी एवं विंध्य श्रेणियां तथा पूर्व में गंडक नदी है। उसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जानने से पहले ये चीज़ जानेंगे यहाँ पर कि मुख्यमंत्री जो है अभी वर्तमान समय में योगी आदित्यनाथ योगी हैं और राज्यपाल जो है श्रीमती आनंदीबेन पटेल है, ठीक है। और राज्य की भाषा अगर देखा जाए उत्तर प्रदेश की तो हिंदी और उर्दू है, ठीक। और कुछ विशेष चीज़ उत्तर प्रदेश के बारे में कि क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में जो है चौथा स्थान है। और कौन से ऐसे प्रदेश हैं जो क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश से बड़े हैं भारत में, तो वो राजस्थान है, मध्य प्रदेश है और महाराष्ट्र है। उसके बाद जो है चौथा स्थान इसी का आता है। लेकिन अगर आप जनसंख्या की दृष्टि में देखेंगे तो पहला स्थान जो है उत्तर प्रदेश का है। राजकीय प्रतीक जो है क्या है, उत्तर प्रदेश जो दिवस है वो 24 जनवरी को मनाया जाता है। राजकीय चिन्ह जो है इसका मछलियाँ एवं तीर धनुष। आप देखेंगे ऐसा सिंबल जो है उत्तर प्रदेश का कोई अगर सरकारी जो है भवन है या फिर कोई सरकारी वस्तु है, तो अगर उसको सिंबॉलिक फॉर्म में उसको डिफाइन करना होता है तो ये वाला सिंबल जो है वहाँ बना रहता है। दो मछली ऐसे और एक जो है धनुष ऊपर की तरफ बना रहता है। राजकीय मीन, मीन जो है चीताला नाम है इस मछली का, चीताला मीन मतलब मछली हो। उसके बाद में अगर जलीय जीव की अगर बात की जाए तो इसका नाम जो है गांगे डॉल्फिन नाम है इसका। उसके बाद जो है राजकीय पुष्प पलाश है, पलाश का फूल जो है, और राजकीय पक्षी जो है आपका सारस या क्रौंच नाम इसका है। राजकीय वृक्ष में आ जाएगा अशोक, सीता, अशोक। पशु जो है राजकीय में बारहसिंगा है। अब आते हैं इसके कि भौगोलिक परिदृश्य में क्या क्या है। तो राज्य का विस्तार में भौगोलिक क्षेत्रफल जो है इसका है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। अब भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर का लगभग सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। तो ये क्वेश्चन आता है कि भारत का जो है क्षेत्रफल से अगर उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल निकाला जाए तो कितना प्रतिशत आएगा, तो सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत आएगा। प्रदेश की जो लंबाई है 650 किलोमीटर है पूर्व से पश्चिम की ओर। आप मैप में देखे होंगे, मैप जब भी आप बनाएंगे तो ये नॉर्थ, ये साउथ और ये ईस्ट और ये वेस्ट। अब दूरी देखिए किधर की बात किया जा रहा है, पूर्व से पश्चिम, मतलब कि ये पूरब है और ये पश्चिम है, इस तरह से, जिसको हम लोग अपने भाषा में चौड़ाई बोल सकते हैं कि जो मानचित्र होता है इस तरह चौड़ाई जो इसका हो जाएगा 650 किलोमीटर। ठीक, तो ये पूरे भारत का मानचित्र में मैं नहीं बता रहा हूँ, ये सिर्फ उत्तर प्रदेश का जो मानचित्र है उसमें यह पूरब से पश्चिम की है। कुछ लोग सोच सोच कहेंगे कि नहीं उसमें तो बत्तीस सौ उनतीस सौ कुछ लगभग है, नहीं वो दूसरा चीज़ है, वो पूरे भारत का है, लेकिन ये केवल उत्तर प्रदेश का मैं बता रहा हूँ। अब जो ये अक्षांश आप देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे मैंने ये बनाया था सिंबल, उसी तरह यहाँ पे भी आप दिशा निर्धारण करेंगे। तेईस डिग्री बावन मिनट उत्तरी अक्षांश है।
और यहाँ पर जो है 31 डिग्री 28 मिनट उत्तरी अक्षांश और ये पूर्वी देशांतर में चौरासी डिग्री उनतालीस मिनट और सतहत्तर डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर, जो कि फिगर में आप देख सकते हैं। तो कुल जो है इसका अक्षांशीय विस्तार हो जाता है साठ डिग्री छत्तीस मिनट का और कुल देशांतरी विस्तार हो जाता है साठ डिग्री नौ मिनट का। और प्रदेश की जो चौड़ाई है 240 किलोमीटर उत्तर से दक्षिण की ओर है। तो यहाँ पर ये लंबाई थी 650 किलोमीटर और ये चौड़ाई हो गई 240 किलोमीटर। उसके बाद में उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती राज्य या संघ क्षेत्र या जिले। तो देखिए ये मैप है आपका उत्तर प्रदेश का, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा मैप है। इससे कौन सा जिला सटा हुआ है, कौन सा प्रदेश सटा हुआ है, कौन केंद्र शासित है, ये सब जानेंगे हम लोग। तो देखिए उत्तर प्रदेश कितने राज्य को छूता है? मध्य प्रदेश को, राजस्थान को, दिल्ली को, हरियाणा को, हिमाचल प्रदेश को, उत्तराखंड को, बिहार को, झारखंड को और छत्तीसगढ़ को। अब यहाँ पे विशेष चीज़ बताई गई है कि उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाला एकमात्र देश है जो है नेपाल। नेपाल देश जो है उत्तर प्रदेश को छूता है या स्पर्श करता है। तो देख लिए हम लोग, तो प्रदेशों की संख्या कितनी हुई? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और एक आपका केंद्र शासित प्रदेश, नौ हुए टोटल, और एक आपका देश जो कि यहाँ पे नेपाल है। उसके बाद में आता है कि राज्य, केंद्र शासित प्रदेश संबंधित उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती जिले। जिला में अगर आप देखेंगे इस तरीके से, देखिए दिल्ली जो केंद्र शासित प्रदेश है उसको दो जिला जो है इसे टच करता है, एक गौतम बुद्ध नगर है और एक गाजियाबाद है। बहुत लोग गए होंगे दिल्ली तो गाजियाबाद देखे होंगे कि दिल्ली से पहले पड़ता है और वहीं से सटा हुआ है गाजियाबाद। उसके बाद जो सोनभद्र जिला है ये जो है छत्तीसगढ़ को छूता है। सोनभद्र का नाम सुने होंगे आप। उसके बाद हिमाचल प्रदेश से सटा हुआ सहारनपुर है। हिमाचल प्रदेश सहारनपुर ये आउटर पार्ट है उत्तर प्रदेश का, वहीं से जो है हरियाणा जो है सटा हुआ हरियाणा भी है, उधर से जो है हिमाचल प्रदेश भी है। तो सहारनपुर जो है और उसके बाद जो है सोनभद्र जो है आपका है झारखंड से जो है छूता है। मथुरा जिला और आगरा ये दोनों जो है राजस्थान को जो है छूते हैं। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश है जो गौतम बुद्ध नगर और गाजियाबाद को छूती है। छत्तीसगढ़ राज्य जो है सोनभद्र को छूता है। राजस्थान जो है मथुरा आगरा को, हिमाचल प्रदेश जो है सहारनपुर को और झारखंड जो है सोनभद्र को। उसके बाद उत्तराखंड से जो है सटे हुए जो है सात जिले हैं, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, पीलीभीत और बिजनौर। यहाँ पे देखिए नाम में कुछ कंफ्यूजन है। ये जो मुजफ्फरनगर है ये आपका जो है उत्तर प्रदेश में है और एक मुजफ्फरपुर है वो बिहार में है, तो इसमें थोड़ा आप ध्यान दीजिएगा। आपका उत्तर प्रदेश में जो है मुजफ्फरनगर है। उसके बाद जो मैं देश बता रहा था, एक देश जो है उत्तर प्रदेश को छूता है, लेकिन उत्तर प्रदेश से वो कितने ज़िले हैं जो उस देश को छूते हैं। नेपाल जो देश है हमारा बगल वाला पड़ोसी देश है, उसको छूने वाले ज़िले हैं महाराजगंज, श्रावस्ती, बलरामपुर, बहराइच, पीलीभीत, सिद्धार्थनगर, लखीमपुर खीरी। तो कुल कितने ज़िले हो गए? सात ज़िले हो गए नेपाल से छूने वाले, सात ज़िले हो गए उत्तराखंड से छूने वाले। उसके बाद जो बिहार प्रदेश है, पड़ोसी प्रदेश है उत्तर प्रदेश का, उससे जो है कौन कौन से जिला जो है सटा हुआ है? तो कुशीनगर है, देवरिया है, बलिया है, महाराजगंज है, सोनभद्र है, गाजीपुर है और चंदौली है, जो कि बिहार से एकदम सटा हुआ है। नेक्स्ट में देखिए हरियाणा जो जिला है, जो कि सॉरी हरियाणा प्रदेश है, जिला नहीं है, इससे कौन कौन से जिला जो है सटा हुआ है उत्तर प्रदेश का? तो हरियाणा सटा हुआ है मथुरा, शामली, सहारनपुर, बागपत, अलीगढ़, गौतम बुद्ध नगर। और इनकी संख्या कितनी है टोटल? छः है। और बिहार से कुल कितने जिले सटे थे? सात। उसके बाद आते हैं कि मध्य प्रदेश से सटे जिले कुल संख्या इनकी कितनी है? ग्यारह है। अब मध्य प्रदेश को कौन कौन छूता है? मिर्जापुर, सोनभद्र, आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज। कुल जो है ग्यारह जो है जिला हो गए।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश जो है सबसे ज़्यादा जो है ज़िलों को स्पर्श करता है उत्तर प्रदेश के। कुल 11 ज़िले हैं जो मध्य प्रदेश को छूते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर है सोनभद्र ज़िले की सीमावर्ती राज्य। सोन, सोनभद्र जो जिला है उत्तर उत्तर प्रदेश का, उसको कौन कौन से राज्य छूते हैं? तो मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि ये सोनभद्र एक ऐसा जिला है उत्तर प्रदेश का जो कि चार राज्यों को छूता है, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड और छत्तीसगढ़। उसके बाद में यहाँ पर है राज्य का मौसम। ग्रीष्म ऋतु अगर मैं बात करूँ उत्तर प्रदेश का तो मार्च से जून, अभी जो है ग्रीष्म ऋतु चल रहा है, जून का महीना है। वर्षा ऋतु जो है मध्य जून से सितंबर, मतलब पंद्रह जून से सितंबर तक वर्षा ऋतु। शीत ऋतु जो है अक्टूबर से फरवरी। सहारनपुर जो जिला है उससे जो है तीन राज्य सटे हुए हैं, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा। तो सहारनपुर जो है एक ऐसा जिला है उत्तर प्रदेश का जो तीन राज्यों को छूता है, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तराखंड। उसके बाद में आप देख सकते हैं कि इन प्रदेश में पूरा जिला यहाँ पे दिखाया गया है। इनको अगर आप काउंट करेंगे तो कुल पचहत्तर जिला आएंगे। ये टोटल आपके पचहत्तर जिला है। इनका नाम जो है अगर आप इधर से लेना चालू करेंगे, रुकिए मैं नाम भी बता देता हूँ। देखिए ये सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, बिजनौर, मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, अमरोहा, बुलंदशहर, मुरादाबाद, संभल, रामपुर। देखिए जिलों का मैं नाम इसलिए बता रहा हूँ कि वो पूछ देता है कि कौन से राज्य राज्य में ज़िले से रिलेटेड क्वेश्चन या उत्तर प्रदेश में है, तो जिला का नाम आपको पता रहेगा तो क्वेश्चन आंसर याद करने में आसानी रहेगा। अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, आगरा, फिरोजाबाद, एटा, कासगंज, बदायूं, बरेली, पीलीभीत, शाहजहाँपुर, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, इटावा, कन्नौज, औरैया, हरदोई, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, बहराइच, श्रावस्ती, कानपुर देहात, कानपुर नगर, उन्नाव, लखनऊ, बाराबंकी, गोंडा, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, बस्ती, अयोध्या, अमेठी, रायबरेली, फतेहपुर, हमीरपुर, जालौन, झांसी, महोबा, ललितपुर, बांदा, चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रतापगढ़, प्रयागराज, भदोही, जौनपुर, सुल्तानपुर, अंबेडकर नगर, गोरखपुर, महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, आजमगढ़, मऊ, बलिया, गाजीपुर, वाराणसी, चंदौली, मिर्जापुर, सोनभद्र। तो ये पूरे आप टोटल काउंट करेंगे तो इनकी संख्या जो है पचहत्तर आएगी। पचहत्तर जिला हैं टोटल इस प्रकार। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं हम लोग उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमाओं संबंधित विशेष विशेष तथ्य। मध्य प्रदेश राज्य से तीन तरफ से घिरा जिला जो है आपका ललितपुर है। उत्तर प्रदेश से लगा सबसे लंबी सीमा वाला राज्य जो है आपका मध्य प्रदेश है। उत्तर प्रदेश से लगा सबसे छोटी सीमा वाला राज्य जो है हिमाचल प्रदेश। उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक 11 जिलों को स्पर्श करने वाला राज्य जो है मध्य प्रदेश, पहले मैंने आपको बताया था। उत्तर प्रदेश के सबसे कम जिलों एकमात्र झांसी को स्पर्श करने वाला राज्य ललितपुर है। उसके बाद जो है उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियाँ गंगा, यमुना, गोमती, रामगंगा, बेतवा, केन, घाघरा, जो उत्तर प्रदेश की जो है प्रमुख नदी है। उत्तर प्रदेश का देश में प्रथम स्थान गेहूँ के उत्पादन में जो है उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है, जो कि डेटा यहाँ पे लिया गया इक्कीस बाईस का, सारा डेटा इक्कीस बाईस का इधर है। मसूर उत्पादन का भी है, कुल खाद्यान्न उत्पादन में, कुल सब्जी उत्पादन में इक्कीस बाईस के डेटा के अनुसार प्रथम स्थान। उसके बाद जो है अब ये सारा डेटा बाईस तेईस का है, एक है बस समग्र बागवानी उत्पादन जो कि इक्कीस बाईस का, बाकी बाईस तेईस में प्रथम स्थान है, जिसमें आलू उत्पादन है, आम उत्पादन है, अमरूद उत्पादन है, आंवला उत्पादन है, गन्ना उत्पादन है, दुग्ध उत्पादन है और मांस उत्पादन है। ये डेटा बाईस तेईस का है जो कि उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान था। उसके बाद उत्तर प्रदेश में अगर हम देखें द्वितीय स्थान पे आता है तो 21-22 के डेटा के अनुसार चावल है और चीनी उत्पादन है और बाजरा उत्पादन है जो कि दूसरे नंबर पे आता है।
कुछ दलहन उत्पादन में पांचवा स्थान है इक्कीस बाईस के अनुसार। तंबाकू उत्पादन में तृतीय स्थान है इक्कीस बाईस के अनुसार। तूर अरहर उत्पादन में तृतीय स्थान है इक्कीस बाईस के अनुसार। रेपसीड सरसों के उत्पादन में चतुर्थ स्थान है इक्कीस बाईस के अनुसार। महत्वपूर्ण तथ्य कुछ है जो कि उत्तर प्रदेश के बारे में जानेंगे। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक मक्का उत्पादक जिला है बहराइच। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक चना उत्पादक जिला है झांसी। चावल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान है द्वितीय, प्रथम है पश्चिम बंगाल। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक गेहूँ उत्पादक जिला है हरदोई। उत्तर प्रदेश का वह जिला जहाँ सर्वाधिक बाजरा का उत्पादन होता है आगरा। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक ज्वार उत्पादक जिला है बांदा। गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान देश में प्रथम है, जबकि चीनी उत्पादन में इसका स्थान है द्वितीय है। प्रथम जो है महाराष्ट्र में चीनी का आता है। गन्ना से ही चीनी बनती है, बस मिल मिल के हिसाब से होता है इसका उत्पादन। गेहूँ उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान है प्रथम, जो कि मैंने ऊपर बताया आपको। उत्तर प्रदेश का देश में तंबाकू का स्थान है तृतीय, जो कि ऊपर इसको भी मैंने बताया। उत्तर प्रदेश की अगर जनगणना देखा जाए 2011 के अनुसार तो कुल जो जनसंख्या थी इसकी उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस, जिसमें पुरुष थे दस करोड़ चौवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस, महिला थी नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस। लिंगानुपात था नौ सौ बारह प्रति हज़ार पुरुष पर महिलाएँ। लिंगानुपात का मतलब होता है कि अगर एक हज़ार पुरुष हैं तो नौ सौ बारह महिला होंगी। और जन घनत्व जो है एक प्रति वर्ग किलोमीटर का देखा जाए तो एक प्रति वर्ग किलोमीटर में आठ सौ उनतीस लोग। और दशकी वृद्धि दर जो है बीस प्रतिशत है और साक्षरता जो दर है वो सड़सठ सिक्सटी सेवन पॉइंट सेवन प्रतिशत है, जिसमें अनुसूचित जाति एससी की जनसंख्या है आपकी चार करोड़ तेरह लाख संतावन हज़ार छः सौ आठ और राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति है बीस दशमलव सात प्रतिशत। तो ये जो है उसका नंबर है और ये उसका प्रतिशत है। अनुसूचित जनजाति जिसको एसटी बोलते हैं, ये एससी के बाद एसटी आता है, ग्यारह लाख चौंतीस हज़ार दो सौ तिहत्तर है। राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत है जीरो दशमलव छः प्रतिशत।
अगर अलग अलग साक्षरता देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में जो पुरुष और महिला का, तो पुरुष का जो है सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत है, जबकि महिलाओं का संतावन दशमलव दो प्रतिशत है। उसके बाद में जनसंख्या अगर अलग अलग अनुसूचित जाति एससी का अगर देखा जाए पुरुष और महिला में दो करोड़ सोलह लाख छिहत्तर हज़ार नौ सौ पचहत्तर पुरुष होंगे एससी कैटेगरी में और एक करोड़ छियानवे लाख अस्सी हज़ार छः सौ तैंतीस जो है महिला होंगी। उसके त, उसी तरह जो अगर हम लोग एसटी में अलग अलग देखें पुरुष और महिला, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका, तो पुरुष का हो जाएगा पाँच लाख इक्यासी हज़ार, सॉरी पाँच लाख इक्यासी हज़ार नहीं, पाँच लाख इक्यासी हज़ार तिरासी पुरुष का और महिला का हो जाएगा पाँच लाख तिरपन हज़ार एक सौ नब्बे। थोड़ा डेटा को अंक है इसमें, पढ़ने में थोड़ा सी कंफ्यूजन हो जाता है। उसके बाद में आते हैं हम लोग ग्रामीण जनसंख्या में। तो देखिए पूरा जनसंख्या आपका यहाँ पर मैंने बताया था आपको, यहाँ पे 19 करोड़, जिसमें से ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले पंद्रह करोड़ तिरपन लाख सत्रह हज़ार दो सौ अट्ठाईस लोग हैं। मतलब सबसे ज़्यादा जो है ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं लोग। राज्य की कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का अगर प्रतिशत निकाला जाए तो सतहत्तर दशमलव सात प्रतिशत आएगा। अब नगरीय जनसंख्या जो है चार करोड़ चौवालीस लाख पंचानवे हज़ार तिरसठ है। राज्य की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का अगर प्रतिशत देखा जाए तो बाईस दशमलव तीन प्रतिशत होगा। कार्य सहभागिता दर जो है बत्तीस दशमलव नौ चार प्रतिशत है। जी जीरो से छः मतलब छः वर्ष की आयु तक पूरा जो है जनसंख्या है तीन करोड़ सात लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ इकतीस हो जाएगा। और शिशु का जो लिंगानुपात है नौ सौ दो है, मतलब प्रति हजार बालकों पर बालिकाएं। उत्तर प्रदेश धर्म के अनुसार जनसंख्या एवं प्रतिशत 2011 का यह डेटा है, जिसमें से हिंदू जो है, हिंदू धर्म के सबसे ज़्यादा लोग हैं। हिंदू धर्म में जो जनसंख्या है पंद्रह करोड़ तिरानवे लाख बारह हज़ार छः सौ चौवन, जो कि कुल राज्य का जनसंख्या का हो जाएगा उन्यासी दशमलव सात तीन प्रतिशत। और यहीं पर मुस्लिम अगर देखा जाए तो मुस्लिम जो है यहाँ पर है तीन करोड़ चौरासी लाख तिरासी हज़ार नौ सौ सड़सठ, मतलब राज्य की कुल जनसंख्या का उन्नीस दशमलव दो प्रतिशत। उसके बाद जो है सिख का अगर देखा जाए तो चौंसठ हज़ार तीन हज़ार, सॉरी चौंसठ नहीं, इसको ऐसे पढ़ते हैं, छः लाख तिरासी हज़ार पाँच सौ। तो राज्य की कुल जनसंख्या का जो प्रतिशत है ज़ीरो दशमलव तीन दो प्रतिशत है। और ईसाई का अगर देखा जाए तीन लाख छप्पन हज़ार चार सौ अड़तालीस है, कुल प्रतिशत ज़ीरो दशमलव एक आठ। उसके बाद जैन जो है दो लाख तेरह हज़ार दो सौ सड़सठ, जो कि कुल राज्य की जनसंख्या का ज़ीरो दशमलव एक एक प्रतिशत। और बौद्ध जो है हमारे यहाँ दो लाख छः हज़ार दो सौ पचासी, जो कि ज़ीरो दशमलव एक ज़ीरो प्रतिशत है कुल जनसंख्या का। और जो किसी धर्म को नहीं मानते हैं उनका जो है संख्या है आपका पाँच लाख बयासी हज़ार छः सौ बाईस, जो कि ज़ीरो दशमलव दो नौ प्रतिशत है। अन्य धर्म है तेरह हज़ार पाँच सौ अंठानवे, जिनका प्रतिशत प्रतिशत है ज़ीरो दशमलव ज़ीरो एक। और प्रदेश में कुल जनसंख्या आपको मैंने उन्नीस करोड़ समथिंग पहले ही बता चु बता चुके हैं। अगर साक्षरता अगर देखा जाए दर जो है जिलों के हिसाब से, तो सर्वाधिक जो है पुरुष गौतम बुद्ध नगर और न्यूनतम पुरुष श्रावस्ती में है। और सर्वाधिक जो है पुरुष जो है अगर देखा जाए गौतम बुद्ध नगर और न्यूनतम जो है श्रावस्ती, ये जो है ये रिपीटेड है, एक ही चीज़ लिख दिया है दो बार इसमें। उसके बाद अगर महिला देखा जाए सर्वाधिक महिला तो कानपुर नगर में है और न्यूनतम महिला का जो है दर वो श्रावस्ती में है। इसका मतलब क्या आप समझे कि अगर सर्वाधिक साक्षरता दर अगर देखा जाए पुरुषों के केवल जिला वाइज, तो गौतम बुद्ध नगर के जो पुरुष हैं उनकी साक्षरता दर जो है ज़्यादा है। अगर न्यूनतम दर की मैं बात करूँ तो श्रावस्ती का है। उसी तरह महिला में कानपुर नगर का ज़्यादा है और श्रावस्ती में कम है। लिंगानुपात में अगर देखा जाए एक हज़ार व्यक्ति पे कितनी महिला, तो सर्वाधिक जो है जौनपुर में है और न्यूनतम जो है गौतम बुद्ध नगर में है। शिशु अगर देखा जाए लिंगानुपात के अनुसार तो बलरामपुर में सर्वाधिक है, न्यूनतम जो है बागपत में है। अनुसूचित जाति जनसंख्या जिला, जो सर्वाधिक अनुसूचित जाति के लोग जो है सीतापुर में रहते हैं और न्यूनतम अगर देखा जाए अनुसूचित जाति तो बागपत में रहते हैं। उसके बाद ग्रामीण साक्षरता दर में अगर देखा जाए सर्वाधिक तो औरैया है, न्यूनतम जो है श्रावस्ती है। जनघनत्व जिला सर्वाधिक जो है गाजियाबाद है और न्यूनतम जो है ललितपुर। जनघनत्व का मतलब ये होता है कि कितना रेंज में, मतलब जैसे एक किलोमीटर में कितना व्यक्ति रहते हैं, तो उसका जब आप कंपैरिजन करेंगे अलग अलग जिला से, तो जिस जिला में एक किलोमीटर में ज़्यादा व्यक्ति रहते हैं तुलना करेंगे दूसरे जिला से तो उसका जो घनत्व जो है, जन घनत्व ज़्यादा होगा, जो कि गाजियाबाद है। मतलब गाजियाबाद का क्षेत्रफल कम है, ज़मीन कम है, लेकिन रहते लोग ज़्यादा हैं। ललितपुर में ऐसा नहीं है, ललितपुर में ज़मीन ज़्यादा है, रहते लोग वहाँ पे कम है। ग्रामीण जनसंख्या अगर जिला वाइज देखा जाए तो ग्रामीण जो सर्वाधिक है प्रयागराज में ग्रामीण क्षेत्र ज़्यादा है और न्यूनतम अगर देखा जाए तो गौतम बुद्ध नगर में है। उसके बाद जो है जनसंख्या जिला सबसे ज़्यादा जो सर्वाधिक है वो है इलाहाबाद प्रयागराज और न्यूनतम जो है महोबा का है। मतलब कि जनसंख्या जिला में सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं कहाँ पर? इलाहाबाद प्रयागराज में। प्रयागराज जो जिला है जिसमें जनसंख्या ज़्यादा है और न्यूनतम जो है आपका महोबा में है। और अगर इसी डेटा को, जनसंख्या को अगर महिला पुरुष में करें तो सर्वाधिक महिला जो है इलाहाबाद प्रयागराज में रहते हैं और पुरुष भी वहीं पर रहते हैं, दोनों का डेटा सेम है। उसके बाद में अगर देखा जाए यहाँ पर महिला और पुरुष का जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, तो कुल जो है व्यक्ति जो है छाछठ है, इसमें जो है सड़सठ दशमलव सात महिला में और पुरुष में पैंसठ दशमलव तीन। यह आंकड़ा जो है 2016 से 2020 का है। ग्रामीण शिशु लिंगानुपात में जो सर्वाधिक है बलरामपुर है और न्यूनतम जो है आपका गौतम बुद्ध नगर है। महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पर है। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला जो है गाजियाबाद है। प्रदेश का सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला जो है सीतापुर है। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या एवं प्रतिशतता वाला जिला है सोनभद्र है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक महिला जनसंख्या वाला जिला है इलाहाबाद प्रयागराज। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक अनुसूचित जाति प्रतिशतता वाला जिला है कौशाम्बी है। अब कुछ तथ्य हैं उत्तर प्रदेश जनसंख्या संबंधित प्रमुख तथ्य 2011 के डेटा के अनुसार। तो जन घनत्व वाला जिला जो है गाजियाबाद, जो कि सर्वाधिक है, पीछे ऊपर मैंने बताया था आपको, और न्यूनतम जो है ललितपुर है। राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला सर्वाधिक कौशाम्बी में जनजाति अनुसूचित जाति के लोग हैं और न्यूनतम जो है बागपत में है। नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत वाला जिला जो है सर्वाधिक गाजियाबाद है और न्यूनतम जो है आपका श्रावस्ती है। राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला जिसमें सर्वाधिक सोनभद्र एसटी की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ पे जनजाति लिखेगा वो एसटी होगा और जहाँ पे अनुसूचित जाति लिखेगा वो एससी होगा, ये इधर एससी ये एसटी। तो सर्वाधिक एसटी जो है सोनभद्र में और न्यूनतम जो है बागपत में।
दशकी वृद्धि दर वाला जिला जो है सर्वाधिक वृद्धि दर जिसमें वही है दशकी गौतम बुद्ध नगर में और न्यूनतम वृद्धि जो है कानपुर नगर में। ग्रामीण प्रतिशतता वाला जिला जो है सर्वाधिक श्रावस्ती है और न्यूनतम जो है गाजियाबाद है। नगरीय जनसंख्या वाला जिला जिसमें सर्वाधिक है गाजियाबाद और न्यूनतम जो है आपका श्रावस्ती है। अनुसूचित जनजाति वाला जि, जिला एसटी जिसमें सर्वाधिक जो है सोनभद्र और न्यूनतम जो है आपका बागपत। साक्षरों की संख्या वाला जिला सर्वाधिक साक्षर प्रयागराज और न्यूनतम जो है श्रावस्ती। सर्वाधिक जनगणना नगर वाला जिला जो है वाराणसी और सर्वाधिक असलम जनसंख्या वाला नगर जो है मेरठ। सर्वाधिक व न्यूनतम वैधानिक नगरों की संख्या वाले जिले क्रमशः बदायूं एवं श्रावस्ती। तेंदुलकर समिति के अनुसार गरीबी रेखा के नीचे निवासित जनसंख्या ग्यारह बारह के अनुसार उनतीस दशमलव चार तीन प्रतिशत, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना अनुसार कार्य सहभागिता दर बत्तीस दशमलव नौ चार प्रतिशत। उसके बाद हम लोग देखेंगे उत्तर प्रदेश भाषा अनुसार जनसंख्या 2011 के अनुसार, मतलब कि उत्तर प्रदेश में कौन से लोग भाषा को कितने लोग बोलते हैं, कौन सी भाषा को कितने लोग बोलते हैं या जानते हैं। तो सर्वाधिक हिंदी है जो कि चौरानवे दशमलव जीरो आठ प्रतिशत, उर्दू पाँच दशमलव चार प्रतिशत, पंजाबी जीरो दशमलव दो पाँच प्रतिशत, बंगाली जीरो दशमलव एक दो प्रतिशत। उत्तर प्रदेश चिकित्सा एवं स्वास्थ्य होम्योपैथिक चिकित्सालय एवं औषधालयों की संख्या 2011 से 22 तक है पंद्रह सौ पचासी। एलोपैथिक चिकित्सालयों एवं औषधालयों की संख्या जो है एक जनवरी 2022 तक पाँच हज़ार एक सौ इक्कीस। आयुर्वेदिक एवं यूनानी चिकित्सा एवं औषधालय इक्कीस से बाईस तक दो हज़ार तीन सौ सड़सठ। उत्तर प्रदेश प्रशासनिक इकाइयाँ, मंडलों की संख्या कुल है अट्ठारह, जिलों की संख्या है पचहत्तर, नगरों एवं नगर संकुलनों यूएस की जन सॉरी संख्या 2011 के अनुसार 915, ग्राम पंचायतें अंठावन हज़ार एक सौ नवासी दो हज़ार बाईस के अनुसार। न्याय पंचायतें अब अस्तित्व में नहीं है 2017 की अधिसूचना के अनुसार। तहसीलें तीन सौ इक्यावन दो हज़ार बाईस के अनुसार। विकास खंड 2022 के अनुसार 826, नगर पंचायत 2023 के अनुसार 546, स्थानीय निकाय निदेशालय। नगर पालिका प्रतिशत 2023 के अनुसार 200 स्थानीय निकाय निदेशालय। नगर निगम 2023 के अनुसार 17 स्थानीय निकाय निदेशालय। कुल राजस्व ग्राम 2011 के अनुसार दस हजार सॉरी एक लाख छः हज़ार सात सौ चौहत्तर। आबाद ग्राम 2011 की जनसंख्या के अनुसार संतानवे हज़ार आठ सौ चौदह। आर्थिक संभाग क्षेत्र चार। उसके बाद कुछ इधर डेटा दिया हुआ है कि उत्तर प्रदेश जन्म के समय जीवन प्रत्याशा सोलह बीस का डाटा है। कुल ग्रामीण में पैंसठ, कुल व्यक्ति छाछठ और कुल जो शहरी उनहत्तर दशमलव दो, कुल पुरुष पैंसठ दशमलव तीन, कुल महिला सड़सठ दशमलव सात, ग्रामीण में पुरुष चौंसठ दशमलव दो, ग्रामीण में महिला पैंसठ दशमलव नौ, शहरी पुरुष उनहत्तर दशमलव एक, शहरी महिला उनहत्तर दशमलव तीन। उसके बाद उत्तर प्रदेश में जो है विद्युत उत्पादन, तो प्रति व्यक्ति विद्युत उत्पादन 112 किलोवाट घंटा। उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत परिषद की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ, उत्तर प्रदेश विद्युत नियामक आयोग स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे, एकमात्र परमाणु विद्युत केंद्र नरौरा बुलंदशहर वर्ष उन्नीस सौ नवासी, उत्पादन 2612 करोड़ किलोवाट घंटा, प्रति व्यक्ति विद्युत उपभोग 401 किलोवाट घंटा। राज्य में राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम केंद्र आठ, विद्युत की कुल स्थापित क्षमता 31 दिसंबर 2023 को इकतीस हज़ार पाँच सौ इक्कीस दशमलव तीन पाँच मेगावाट। हरदुआगंज ताप विद्युत गृह अलीगढ़ वर्ष 1942। जिला केंद्रीय सहकारी बैंक जो है पचास हैं। प्राथमिक कृषि ऋण सहकारी समितियां सात हजार चार सौ उन्यासी। उत्तर प्रदेश कृषि एवं ग्राम विकास बैंक शाखाएं तीन सौ तेईस। उत्तर प्रदेश मंडल संबंधित जिले 18 मंडल व 75 जिला। तो कौन कौन से मंडल में कौन कौन जिला आएगा, तो कुल 18 मंडल हैं। 18 मंडल में लोग देखेंगे कि कितने कितने जिले किस किस मंडल में है और उन जिलों का नाम क्या है। तो मेरठ मंडल है जिसमें छः जिला आता है, इसका मुख्यालय मेरठ ही है। लगभग जो जिला है उसका मुख्यालय, जो मंडल है उसका मुख्यालय वहीं पर है सबका। तो इसमें जो है मेरठ में मंडल में मेरठ, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, बुलंदशहर, गाजियाबाद। लखनऊ मंडल में है जिला लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, हरदोई, सीतापुर, लखीमपुर खीरी। कानपुर मंडल में है कानपुर नगर, कानपुर देहात, औरैया, फर्रुखाबाद, इटावा, कन्नौज। अयोध्या मंडल में है अयोध्या, अम्बेडकर नगर, बाराबंकी, सुल्तानपुर, अमेठी। मुरादाबाद मंडल में है मुरादाबाद, रामपुर, अमरोहा, बिजनौर, संभल। वाराणसी मंडल में है चंदौली, जौनपुर, गाजीपुर, वाराणसी।
उसके बाद चित्रकूट मंडल में है बांदा, हमीरपुर, चित्रकूट, महोबा। आगरा मंडल में है आगरा, मैनपुरी, फिरोजाबाद, मथुरा। अलीगढ़ मंडल में है अलीगढ़, हाथरस, एटा, कासगंज। प्रयागराज मंडल में है प्रयागराज, कौशाम्बी, फतेहपुर, प्रतापगढ़। देवीपाटन मंडल में है बहराइच, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती। बरेली मंडल में है बदायूं, पीलीभीत, बरेली, शाहजहांपुर। गोरखपुर मंडल में है आपका देवरिया, कुशीनगर, गोरखपुर, महाराजगंज। मिर्जापुर मंडल में है मिर्जापुर, सोनभद्र, भदोही। उसके बाद सहारनपुर मंडल में है आपका मुजफ्फरनगर, शामली, सहारनपुर। आजमगढ़ मंडल में है आजमगढ़, मऊ, बलिया। झांसी मंडल में है आपका जालौन, ललितपुर, झांसी। बस्ती मंडल में आपका बस्ती, संत कबीर नगर, सिद्धार्थनगर। तो ये पूरे आपके पचहत्तर जिला हो गए, टोटल पचहत्तर जिला है। मंडल भी आप देख लिए। तो आप जो है क्या करेंगे कि इसको बार बार सुनेंगे, सुनने के बाद जो है इसको जो है अपने से जो है रिवीजन करेंगे, कहीं प्रैक्टिस सेट में या फिर टेस्ट में इसका देखेंगे कि क्वेश्चन जो है अगर इससे रिलेटेड आया है तो आप बना ले रहे हैं कि नहीं। तो ज़्यादा नहीं, एक से दो बार सुनने के बाद जो है आपको आ जाएगा। और आपको जो है इस चैनल पे जो है यूपी पुलिस से रिलेटेड आपको मैथ हो गया, देखिए मैथ, उसके बाद जो है साइंस जो कि इस जनरल स्टडी में ही आएगा, जो भी एक दो चार क्वेश्चन आते हैं। रीजनिंग हो गया, आपको अंकगणित हो गया, अर्थमेटिक, ये सब सारा जो है आपको मटेरियल्स इस पे मिलेगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, नोटिफिकेशन ऑन करेंगे तो जैसे नया वीडियो मैं अपलोड करूँगा वो आपके यहाँ पहुँच जाएगा। vacancy जो है साठ हज़ार है, साठ हज़ार प्लस ही कहेंगे। और मैं कहूँगा सबको कि जो भी जिस स्टेट का हो सबको वहाँ पे कुछ ना कुछ कोटा में रखा गया होगा। यूपी के लोगों को रिजर्वेशन मिलेगा, अदर स्टेट को नहीं मिलेगा, लेकिन फॉर्म सभी लोगों ने भरा होगा। तो जितना भी रिजर्वेशन कोटा के बाद जो जनरल सीट आती है उसमें आपको फाइट करना है। तब भी आप समझिए कि आपको सिर्फ एक सीट से मतलब है और किसी भी स्टेट में vacancy नहीं आ रही है बिहार राज्य को छोड़कर, क्योंकि टीचर की vacancy वहाँ पर आई, बहुत सारे डिपार्टमेंट में हुआ, बट और सारे स्टेट में कहीं नौकरी नहीं दिख रही है। और एक यूपी में ये आया, बहुत मुश्किल से इसका एग्ज़ाम हुआ, उसके बाद पेपर आउट हो गया। दोबारा से होगा, अगर आपको जॉब लेना है तो दिन रात बराबर करके आप पढ़ेंगे, शायद जो है आप क्वालिफाई कर जाएँगे और जॉब मिल जाएगा, नहीं तो अदरवाइज एज चला जाएगा। और ये सब जॉब जो है हमेशा हर साल नहीं आते हैं। जैसे पुलिस का आप देखेंगे इंटरवल तो बहुत पहले आया था भर्ती, अब 2024 चल रहा है, तो आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए कितने साल साल के बाद आती है सब भर्तियाँ। और ये सब स्टेट लेवल की जॉब जो है अच्छी जॉब होती है, घर पे घर आप रहते हैं और एक तरीके का जो है भाग दौड़ रहेगा, लेकिन आप घर से अटैच रहेंगे। और सारी जॉब में थोड़ी समस्या है, तो मेहनत करिए। ये बुक का ही है, मैंने मटेरियल जो आपको मैंने बताया, इसमें करना कुछ नहीं है। बुक अगर आप एक बार पढ़े हैं तो बस ऑडियो की तरह सुनिए मेरा वीडियो, तब भी आएगा आपको। इस तरह आप देख सकते हैं इसको, कुछ भी करते समय तो आपको रिवीजन होता रहेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, best of luck.